अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद, बोलिए,
जय हिंद।
क्या कहेंगे,
हैं?
क्या कहना है आपको?
हमें क्या कहना बोलो? Hello sir.
हाँ,
हमारे यहाँ पे।
चलिए, धन्यवाद। हम दोबारा कॉलर को कहेंगे कि क्या बोलना है, ये कॉल लगाने के पहले तय करिए। कई लोग तो कई एपिसोड में ट्राई करते रहते हैं और फिर किसी एपिसोड में कॉल लग जाता है तो क्या बात करनी है भूल जाते हैं, या कभी कभी साहस भी नहीं होता। हम चाहते हैं, हम ये फोन लाइनें खोलने का प्रयास इसलिए किया है क्योंकि इस देश की जनता जाने, समझे और उसके ऊपर अपनी राय दे। देश बोलता नहीं, ये समझ कर ही, ऐसा मानकर ही इस देश की लूट हो रही है, इसलिए ये देश बोल सकता है, ये हम दिखाना चाहते हैं। अगले कॉलर, हम यहां पर रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद दोबारा आएंगे। Bindas बोल चाहे। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं Bindas बोल, और Bindas में हम आपके सामने मुद्दा लेकर आए, क्या राजनेताओं को खेलों से दूर किया जाए। अब तक के सारे कॉलर ने इस बात से सहमति जताई है, नेटिजन ने अपनी राय दी है, Facebook पर, Twitter पर, Social मीडिया में सब जगह पर यह प्रतिक्रिया छाई है कि राजनेता को इससे दूर किया जाए। आप क्या कहना चाहते हैं, ये जरूरी है। देश के विभिन्न भागों से आने वाली प्रतिक्रिया, विदेश से आने वाली प्रतिक्रिया, ऐसी सारी प्रतिक्रियाओं के साथ हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं। हम चाहते हैं कि देश की राय क्या है ये राजनेता समझे, खुद कुर्सी छोड़े, अन्यथा आप इतने मजबूत हो, आप इतना आवाज बढ़ाए कि राजनेता अपनी कुर्सी छोड़कर भाग जाए। आइए आवाज बढ़ाने के लिए और कुछ लोगों को मौका देते हैं। जय हिंद, बोलिए।
बोल रहा हूँ आगरा से।
हाँ,
आज से दिखाया जा रहा है वर्तमान में वजह क्या हिंदुस्तानी ने बुराई से कर लिया है।
चलिए, कॉल शायद कट गया है। हम अगले कॉलर के पास भी जाएंगे, आपको भी कॉल करने का मौका देंगे। स्क्रीन पर जो नंबर चल रहे हैं, इन नंबरों पर आप कॉल कर सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं। ऑपरेटर आपको जो इंस्ट्रक्शन देगा उसका पालन करके आप कम शब्दों में प्रभावी तरीके से अपनी बात को रखिए। इस मुद्दे को आगे बढ़ाने में हम चाहते हैं कि देश के लोग अपना अपना दिन भर विचार करें और कॉल करें। जब हम दोपहर को 2 बजे के बाद इस कार्यक्रम की घोषणा कर देते हैं, Social मीडिया में इसकी जानकारी देते हैं। हमारी जो वेबसाइट है, जो अब Bharat की 2 नंबर की वेबसाइट बन गई है, www.sudarshannews.com, इस पर आप इस कार्यक्रम को पहले ही दोपहर में जब हम बता देते हैं कि आज का कार्यक्रम आने वाला है, आप तैयारी कर सकते हैं। कई कॉलर है जो तैयारी करते हैं और तैयारी के साथ अपनी बात को रखते हैं। ऐसे कॉलरों के द्वारा ये विषय आगे बढ़ता है, विषय इतना बड़ा बन जाता है या उसकी इतने विभिन्न पहलू सामने आ जाते हैं या परिपूर्ण हो जाता है, जिससे कि हम लोगों को इस विषय की पूरी जानकारी देने में कामयाब होते हैं। और जब पूरी जानकारी मिलती है, लोग समझते हैं, समझने के बाद ही इस विषय पर आगे बढ़ने के लिए तैयार होते हैं। और ऐसे लगातार कई विषय हमने Bindas बोल में लिए हैं और जिसके कारण बहुत से बदलाव आप Bharat में देख रहे हैं। हम इसी विषय पर 2 साल पहले भी कार्यक्रम कर चुके थे, जब ऐसे ही राजनेताओं का नंगा नाच बढ़ गया था, तब Bharat सरकार को कानून करना पड़ा। वो हटा तो नहीं पाए क्योंकि राजनेता को हटाओ ऐसा कानून नहीं हो सकता, लेकिन ये कानून आ गया कि ज़्यादा से ज़्यादा कितने साल, 2 टर्म वो किसी भी महासंघ का अध्यक्ष हो सकता है और दोनों टर्म ये 10 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ऐसे में कई दशकों तक, कई तपों तक अपने खुर्ची को चिपकाए बैठे राजनेताओं को हिलने में Bindas Bol का कार्यक्रम परिणामकारक रहा था और यही परिणाम Bindas Bol का इस बार भी हो और ऐसे भ्रष्ट नेता, राजनेता इससे दूर जाए, ऐसा हम चाहते हैं। और इसीलिए आज का ये कार्यक्रम हम आपके सामने लेकर आए हैं। कॉलर के पास चलते हैं।
हाँ, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जो ये इतने सारे नेताओं को ये खेल का बीसीसीआई अध्यक्ष और ये सब बना रखा है, ये फिर भी इतना मतलब इतना कुछ पैसा ये कमाते हुए भी फिर भी ये लोग इस तरह से क्यों धांधली कर रहे हैं?
हाँ,
ये लोग Facebook में सट्टेबाजी का और ये इस तरह से क्यों हो रहा है इस तरह से?
आपको क्या लगता है क्यों हो रहा होगा?
हाँ, मुझे तो यही लगता है कि ये लोग को जितना पैसा मिल रहा है कमा रहे हैं, उससे उन लोग का मन नहीं भर रहा। ये लोग सोचते हैं कि गरीबों को
हाँ, क्योंकि पैसा लालच ही ऐसी है जिससे कभी मन भर नहीं सकता।
जी।
बिल्कुल
हाँ, तो वही मैं कहना चाहता हूँ कि इतना पैसा ये लोग देश की तरक्की में लगाए और मतलब जो खुद कमा रहे, इतने गरीब लोग हैं हमारे पास, इनकी तरक्की में लगाए और उनको उनका उत्थान करे, कुछ करे उनका पुनर्वास। इतनी गरीबी हमारे Bharat में।
बिल्कुल, धन्यवाद। क्या आप जानते हैं कि जो एक आशा हमारे कॉलर ने जताई है, जो हिंदुस्तान की आशा है, मनीषा है, अपेक्षा है, क्या ये भ्रष्ट लोग कभी इस पर सोच भी सकते हैं? महाराष्ट्र में इतना सूखा पड़ा है, ये कहा गया कि 1-2 मैचेस इस सूखाग्रस्त लोगों के मुनाफे के लिए किया जाए, तो आईपीएल के लोगों ने कहा कि ये नहीं हो सकता, उनको सूखा उसका दुख ये पता नहीं है। वहां पर बैठे राजनेता इस विषय को समझते नहीं है, या उनके लिए सूखा तो एक परवनी बनकर आया है जो कि सालों साल सूखा पड़े और सूखे के बहाने आने वाले फंड पर भी या अपनी राजनीति और अपना भ्रष्टाचार का डोंगर खड़ा कर सके। लेकिन ये लोग आम जनता के लिए कुछ करने का सोचते नहीं। ये आईपीएल जो नंगा नाच चल रहा है, इसने कभी भी अगर सरकार से कोई बात भी की तो टैक्स बचाने के लिए कही। कई सरकारों ने शुरू में तो इसको टैक्स में माफी दी, अभी भी कई राज्य सरकारें आईपीएल को टैक्स की भी माफी देते हैं। और पैसे की रही भूख की बात, तो जो श्रीनिवासन इतने बड़े उद्योगपति है, उनका दामाद जो पूछते नहीं, एक बहुत बड़े प्रोडक्शन हाउस का, Bharat के पहले कमर्शियल प्रोडक्शन हाउस का आज मालिक है, वो चेन्नई सुपर किंग का सीईओ या जो भी उसको मानद सचिव कहा जा रहा है, मानद सदस्य कहा जा रहा है, वो पैसे के दृष्टिकोण से कहीं उसमें पास कमी नहीं थी। इतने ज्यादा पैसे हो गए थे कि उसका किया क्या जाए, ये समस्या थी। ये पैसे की भूख कभी रुकती नहीं, इसलिए भ्रष्ट राजनेता खा खा कर कभी तो पेट भरेगा और कभी अब ये बस हो गया ऐसा कहेंगे, ऐसी अपेक्षा मत रखिए। अगले कॉलर।
जय हिंद, बोलिए,
सर जय हिंद जी।
क्या कहेंगे?
सर मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जितनी भी आप बातें बोल रहे हो बिल्कुल 100% सच है।
हाँ,
जो मर्जी नेता आ जाए, चाहे वो BJP आ जाए, चाहे वो Congress आ जाए, किसी भी पार्टी का आ जाए, हर नेता अपना जेब भरने की कोशिश करते हैं, जेब भरते हैं और कोई दूसरा कोई काम नहीं करते। और जितने अन्ना हजारे बैठ जाए, चाहे केजरीवाल बैठ जाए, इनकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है। ठीक है सर, मैं चाहूँगा इनके जैसे और भी नेता सामने आए और पब्लिक सामने आए, इनकी सपोर्ट करें। मैं इनको बहुत सपोर्ट करता हूँ अन्ना जी को, और मैं चाहता हूँ कि जो इनकी सारी बातें जो है लागू हो। और ये नेता जितने भी आजकल आ रहे हैं सारे सारे घूसखोर हैं और सब सब बकवास नेता आ रहे हैं हमारे देश में।
बिल्कुल, लेकिन आज तो हम ही इनको चुनकर भेज रहे हैं,
जी सर।
इनको तो हम ही चुनकर भेज रहे हैं।
सर मैं एक्चुअल में आप यकीन करिए, इसी वजह से जो है पिछले 4-5 साल से मैं वोट नहीं डालता हूँ इन नेता की वजह से। मुझे ये नहीं आता कि मैं किस नेता का वोट डालूंगा, कौन सा नेता मेरे लिए अच्छा होगा। मैं आज तक ये बात डिसाइड नहीं कर पाया हूँ।
नहीं, लेकिन हमको वोट करना चाहिए। मैं तो हर चुनाव में हर राज्य में जाता हूं और वोटर राजा जाग जाओ अभियान चलाते हैं हम लोग। Sudarshan के द्वारा आह्वान करते हैं कि वोट करिए, ऐसे लोगों का बहिष्कार करके हम अपने देश को इनके हवाले कर रहे हैं, मौका दे रहे सज्जन शक्ति के वोट। अगर ऐसे ही निराशा से घर पर उदास बैठे रहेंगे तो इनके लिए तो ये मैदान खाली हो जाएगा। हम इनका मैदान खाली ना करें, हम इनको जगह जगह पर रोके, यही प्रयास करें। कोई राजनीतिक दल, कोई भी राजनीतिक दल हो, अगर ऐसे भ्रष्ट राजनेता को उम्मीदवारी देता है तो आप उसका विरोध करिए। भले आज आपका एक वोट है, लेकिन ये एक वोट कल 2, 4, 6 ऐसे बढ़ते जाएंगे। और देखिए, ये सृष्टि का नियम है, जहां पर भी किसी चीज की अति हो जाती है वहां पर उसका अंत तय है। इस देश में भ्रष्टाचार का, ये भाईबंदी का, चाचा भतीजा, ये सारे वाद का अति हो गया है और अब निर्णायक समय है। अगर इस बार हम गलती कर दे तो फिर कभी ये मौका शायद दोबारा परिवर्तन की वेट करनी पड़ेगी। इसलिए दल कोई भी हो, व्यक्ति कोई भी हो, इस दुष्ट प्रवृत्ति को अगर उखाड़ फेंकना है तो खेलों में भी इनको जमे क्यों रहने देना है। अगले कॉलर,
जैन
जय हिंद, बोलिए।
बहुत अच्छा प्रोग्राम है और इसमें सर एक ये करते हैं जो अच्छे लोग हैं वो चुन के नहीं आते क्योंकि ये धन और बल से आते हैं और क्या कहते हैं अच्छे आदमी को आते नहीं, ये रिफॉर्म करा दीजिए इलेक्शन कमीशन से, राइट टू रिजेक्ट होना चाहिए कॉलम।
बिल्कुल, धन्यवाद।